दोस्तों इस वीडियो में हम देखने वाले 7 best wire earphones जो किया थे 500 रुपेज से 700 रुपेज के price range के अंदर इस price category में premium sound वाली earphones मिल जाते हैं जिन में आपको high base, rich vocals, best build quality, braided and tangle free cable, inline button controls, HD microphones, water resistant rating और one touch voice assistant जैसे features मिल जाते हैं इस price category में बहुत सारे earphones आते हैं, in fact 700 रुपे से wireless earphones भी मिलना शुरू होते हैं, लेकिन उनमें आपको sound quality उतनी अच्छी नहीं मिलती जितनी की एक wire earphone में मिल जाती हैं अगर आप gaming के लिए कोई earphone लेना चाहते हैं, तो मैं आपको wire earphone suggest करूँगा, क्योंकि उसमें zero latency होती है, जिसमें आपको real time gaming experience मिल जाता है, साथी music quality भी top notch मिल जाती है अगर आप भी कोई best wire earphone लेना चाहते हैं, और आपका budget 500 से लेकर 700 के आसपास हैं, तो इस वीडियो को last तक जरूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में हम देखेंगे इन सभी के details, specification, features और जानेगे इनमें से कौनसा earphone किस price में लेना सही रहेगा तो शुरुआत करते हैं नंबर 7 से, तो नंबर 7 पर आता है boat bass heads 103, दोस्तो बोट की दरफ से आने वाले एक best selling earphone है, जिसमें आपको high base मिल जाता है, इसमें आपको air shape 3.5 mm audio connector और magnetic ear tips मिल जाते हैं, याद ये 10 mm के audio drivers के साथ, जिसमें बोट की signature audio quality और extra base मिल जाता है, जिसमें आ HD microphones और inline button controls मिल जाते हैं, साथी one touch voice assistant का feature भी मिल जाता है, याद ये 500 रूपे की price के साथ, जो decent audio quality प्रोवाइड करते हैं, जिसे flip card पर 5 लग से भी ज्यादा rating मिली है, तो आप इसे check out कर सकते हैं, इसकी link आपको description में मिल जाएगी, आप चलते हैं नंबर 6 की तरफ, तो नंब vocals और decent bass मिल जाता है, इसमें durable tangle free kevlar cable मिलती है, साथी wooden finish और L-shaped audio connector भी मिल जाता है, इसमें HD microphones, inline button controls और voice assistant का feature भी मिल जाता है, याद ये 500 रूपे की price के साथ, दोस्तों ये unique wooden build के साथ आते हैं, इसलिए इसे हमने इस list में शामिल किया है, साथी इसमें audio quality भी decent मिल जाती है, तो इसे भी आप checkout कर सकते है, इसकी link आपको description में मिल जाएगी, आप चलते हैं number 5 की तरफ, तो number 5 पर आते हैं boat bass heads 252, दोस्तों इस list के यही earphones है, जिसके साथ आपको hard case मिलता है, जिसमें आप earphones carry कर सकते है, साथी इसमें L-shaped audio connector, flat tangle free cable, और metal build quality भी मिल जाती है, इसमें 10 mm के audio drivers मिलते हैं, जिसमें boat की signature audio quality और extra base मिल जाता है, इसमें आपको inline HD microphone मिलता है, लेकिन इसमें आपको button controls नहीं मिलते हैं, यह आपको 7 color combination में मिल जाते हैं, याथे शाड़े 500 रुपे की price के साथ, इसका without case वाला variant 500 रुपे में मिल जाता है, दोस्तों इसमें आपको hard और durable case मिलत जाती है, तो इसे भी आप consider कर सकते हैं, इसकी link आपको description में मिल जाएगी, आप चलते हैं number 4 की तरफ, तो number 4 पराते है, boat bass heads 242, याथे शांदर sporty looks और design के साथ, साथी इसमें best build quality और water resistant rating भी मिल जाती है, इसमें 10 mm के audio drivers मिलते हैं, जो best audio quality प्रोवाइड करते हैं, साथी इसमें inline button controls और HD microphones भी मिल जाते हैं, इसमें IPX4 water resistant rating मिलती है, और ये 6 different color combination के साथ आते हैं, इसकी price पास्तो रुपए के आसपस देखने मिलती है, इस price पर ये आपको best value for money features और sound quality प्रोवाइड करते हैं, इनकी link आपको description में मिल जाएगी, अब चलते हैं number 3 की तरफ, तो number 3 पराते है Deezo Wire Earphones या फिर Realme Birds 2 Neo, ये दोनों एक ही Earphones है, दोस्तों Deezo Realme का ही sub brand है, दोनों में आपको same build quality और audio quality मिलती है, सिर्फ इन दोनों की price different है, Deezo Realme से सस्ता मिलता है, इसलिए हमने इसे इस list में शामिल किया है, वरना आप Realme Birds 2 Neo के साथ भी जा सकते हैं, इसमें 11.2 mm के बड़े sound drivers, जिसमें rich audio quality और deep bass मिल जाता है, इसमें 90 degree audio jack मिलता है, और magnetic ear tips भी मिल जाते हैं, इसमें HD microphones और inline button controls मिलते हैं, साथ ये one touch voice assistant का feature भी मिल जाता है, दोस्तों Deezo की earphones आपको 4500 रुपे के अंदर मिल जाते हैं, वही Realme Birds 2 Neo 500 रुपे के आसपास मिल जाते हैं, दोनों में आप आपको same build quality, audio quality और features मिलते हैं, आप इन दोनों में से किसी को भी purchase कर सकते हैं, इनकी link आपको description में मिल जाएगी, अब चलते हैं number 2 की तरफ, तो number 2 पर आते है JBL C150SI, दोस्तों अगर आपको best sound quality, decent bass और rich vocals के साथ एक balance earphones चाहिए, तब आपके लिए ये सही रहेंगे, इसमें आ आपको rich vocals, decent bass और JBL के audio tuning मिल जाती है, याद ये 45 degree angle ear tips के साथ, जो comfortably fit हो जाते हैं, इसमें inline microphones मिलते हैं, साथी button controls और voice assistant का feature भी मिल जाता है, इसमें आपको 3 different color combination मिल जाते हैं, याद ये 700 रुपे की price के साथ, लेकिन sale अगरा में ये आपको 600 रुपे में भी मिल जाते हैं, इ पर आते हैं, Realme Buds 2, दोस्तों इस price range में एक perfect all-rounder earphones है, इसमें आपको top notch audio quality मिलती है, शाती इसमें आपको braided cable, magnetic ear tips और cable organizer strap भी मिल जाता है, याद ये 11.2 mm के dynamic sound drivers के साथ, इसमें Realme की signature audio quality मिलती है, साती rich vocals और deep bass भी मिल जाता है, इसमें आपको सबसे premium audio quality देखने मिलती है, इ या ते HD microphones के साथ और साथ ही इसमें inline button controls और voice assistant का feature भी मिल जाता है ये तीन different color combination में मिल जाते है या ते 600 रुपे की price के साथ लेकिन offers वगरा में ये आपको 500 रुपे में भी मिल जाता है दोस्तो ये इस segment के best selling earphones है जो value for money sound quality प्रोवाइड करता है साथ इसमें आपको premium build quality भी मिल जाती है और दोस्तो अंडर 700 रुपीज में मैं भी आपको यही suggest करूँगा इस वज़े से Realme Birds 2 हमार लिस में number 1 पर आते हैं इन सभी की link आपको description में मिल जाएगी तो दोस्तो ये थे हमारे top 7 best wire earphones जो किया थे 700 रुपी के price range के अंदर I hope आपके थोड़े बहुत doubts clear हो गए होंगे अगर इस वीडियो से related कोई भी सवाल है तो आप अमें comment box में पूछ सकते हैं अगर ये वीडियो आपको informative लगी तो इसे like करे, share करे और अगर चैनल पर नए तो चैनल को भी subscribe जरूर करे So that's it for today मिलते हैं अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए goodbye and take care